आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव से पहले BJP ने एक बड़ा दाव भी खेलने की तैयारी कर ली है। दरअसल महिला मतदाताओं को साधने के लिए एक बड़ी रणनीति बनाई गई है। भोपाल में उत्तर भारत का महिला अधिवेशन होगा। फरवरी में एक बड़ा सम्मेलन हो सकता है और इस अधिवेशन में पीएम मोदी खुद शामिल हो सकते हैं। तो महिलाओं को लेकर सरकार के विजन पर फोकस किया जाएगा। किसी बड़ी योजना की घोषणा की जा सकती है। जम्मू कश्मीर से लेकर झारखंड तक महिलाएं इस आयोजन में शामिल होंगी। बड़ी खबर है, विधानसभा चुनाव में जिस तरह से सफलता BJP को मिली और उसमें एक बहुत बड़ा हाथ महिला वोटर्स का था, ऐसे में लोकसभा चुनाव में भी ये महिला वोटर्स BJP का साथ दे सके, इसीलिए आधी आबादी को साधने के लिए एक बड़ी रणनीति के तहत BJP आगे बढ़ रही है। और बता दें आपको कि सरकार के विजन पर महिलाओं को लेकर फोकस किया जाएगा। तो उत्तर भारत का महिला अधिवेशन जिसमें सिर्फ महिलाएं ही शामिल होंगी, ये बड़ी खबर है इस वक्त की। और चलिए, किस तरह का सम्मेलन होगा, क्या कुछ मंशा BJP की पार्टी की है, समझने की कोशिश करते हैं। सीधे रुख करते हैं, हमारे साथ मेरी सहयोगी रंजना इस वक्त लाइव जुड़ गई है। रंजना, एक नई रणनीति, क्योंकि विधानसभा चुनाव में जिस तरह की अपार सफलता महिलाओं के बूते BJP को मिली है, यही कारण है कि लोकसभा चुनाव में भी आधी आबादी को साधा जा रहा है।
जी जय, बिल्कुल। देश भर की जो महिलाएं हैं वो लगातार जीत और हार में निर्णायक भूमिका निभाती हैं। विधानसभा चुनावों में जिस तरीके से परिणाम हमने देखे हैं मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में और इसके अलावा अलग अलग राज्यों में, उसमें जो महिला वोटर्स हैं उनका जो वोट प्रतिशत है वो बहुत ज्यादा रहा है पुरुषों के मुकाबले। और अब मध्य प्रदेश में जो महिला वोटर्स हैं उनके लिए तमाम तरह साधने की जो कोशिशें हैं वो की जा रही है। लेकिन अब सिर्फ एक राज्य नहीं है बल्कि देश भर की महिला वोटर्स के साथ जो सम्मेलन है वो होने जा रहा है, जिसमें देश भर की महिलाएं शामिल होने जा रही हैं। और इसमें महिलाओं के लिए किस तरह से योजनाएं चलाई जा रही है उसके बारे में जानकारी दी जाएगी और खास करके महिलाओं को आर्थिक रूप से मजबूत बनाने की दिशा में जो कदम उठाए जा रहे हैं उसके बारे में जो सम्मेलन है उसमें बताया जाएगा। और इसी के साथ ही आने वाले दिनों में उनके लिए क्या कुछ और नई योजनाएं हैं जो जो भाजपा सरकार की तरफ से तैयार की जा रही है उनके बारे में जानकारी दी जाएगी। क्योंकि बीते कुछ सालों से अगर देखा जाए तो सरकार का फोकस महिलाओं को आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से और खुद अपने स्तर पर जो सशक्त और मजबूत बनाने की दिशा में जो योजनाएं चलाई गई थी वो कारगर साबित हुई है और इसी के चलते जो महिला वोटर्स हैं उनका बड़ा वोट बैंक इस पार्टी के साथ भी आया है।
जी।
तो ऐसे में जब लोकसभा चुनाव होने वाले हैं तो महिला वोटर्स पर सरकार की नजर है और और ज्यादा उनके वोट प्रतिशत में इजाफा हो, कुछ इसी दिशा में अब उनको जो साधने की जो कोशिश है चुनावों से पहले वो की जाएगी और इससे पहले जो सम्मेलन है वो किया जाएगा जिसमें देश भर की जो महिलाएं हैं वो शामिल होंगी और आगामी योजनाओं और उनके विकास के विजन को लेकर जो चर्चा है वो इस सम्मेलन में की जाएगी।
जी।
जया।
बिल्कुल, तारीख का ऐलान अभी नहीं हुआ है, लेकिन फरवरी में ये महिला सम्मेलन हो सकता है। और खास बात यह है कि केंद्र की योजनाएं और इसके साथ ही BJP शासित राज्य जितने भी हैं वहां पर महिलाओं को लेकर किस तरह की योजनाएं चलाई जा रही हैं, इन सभी से उन महिलाओं को अवगत कराया जाएगा। फिलहाल शुक्रिया आपका रंजना तमाम जानकारी के लिए।